मेरे एक स्टूडेंट जो एमडी थे, एमडी मेडिसिन के, जो केवल एमडी मेडिसिन नहीं है, यानी एलोपैथी के एमडी मेडिसिन नहीं है, साथ में एक्यूप्रेशर की भी प्रैक्टिस करते हैं और डोंबिवली में बहुत फेमस है और कई सालों से करते हैं। ऐसा नहीं कि आजकल उन्होंने शुरू किया, आज तक ये नौबत आ गई थी जब उनकी मेरी साथ में बात हुई, तब ये नौबत आ गई थी कि उन्होंने अपनी मेडिसिन की प्रैक्टिस बंद कर दी थी और केवल एक्यूप्रेशर की प्रैक्टिस करते थे और पूरे भारत से नहीं पूरे दुनिया से लोग उनके पास ट्रीटमेंट लेने के आते थे। एलोपैथी के एमडी मेडिसिन के हैं, ऐसा डॉक्टर एक एक्यूप्रेशर कर रहे हैं। वो मेरे वर्कशॉप में आए, पार्ट वन हुआ, यानी ए कोर्स कहते हैं हम उसको, बाद में बी कोर्स हुआ, और किसी ने ऐसा ही क्लास में सवाल पूछा तो मैंने जवाब दिया। फिर वो और मेरे काफ़ी चर्चा हुई। उन्होंने कहा कि मानव साहब आप जो कह रहे हो ये बात सही नहीं है। अब मैं तो खुद एमडी मेडिसिन हूँ, मैं तो खुद इतने सालों से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, हर चीज़ के बारे में रिजल्ट्स मिलते हैं। मैंने उनके साथ में बहुत बारीकी से चर्चा की। मैंने कहा कि आपके जो अनुभव आप कह रहे हो वो ऐसा हो रहा है कि बाबा के पास लोग जाते हैं, उसके फ़ायदे मिलते हैं, दस लोग आकर कहते हैं इनको फ़ायदे मिले और उस बाबा को लगने लगता है कि बस सबको फ़ायदे मिले। ऐसा नहीं होता है। इसकी मर्यादाएं आपने समझ लेनी चाहिए। जो केवल साइकोलॉजिकल फ़ायदे मिल सकते हैं कोई भी साइकोलॉजिकल ट्रीटमेंट के जरिए, हिप्नोथेरेपी के जरिए, वही फ़ायदे आपको केवल एक्यूप्रेशर में मिल सकते हैं, उसके अलावा नहीं मिल सकते हैं। ये कहने के बाद में वो बोले, मानव साहब आप तो साइंटिफिक व्यक्ति हो, ऐसी कैसी बात कर रहे हो। मैं आपको एक किताब देता हूँ जो एक बहुत बड़े डॉक्टर ने लिखी हुई किताब है, वो किताब आप पढ़िए और उसके बाद में हम बहस करेंगे। वो किताब उन्होंने, उन्होंने मुझे दी। कोई श्रीलंका के एक बहुत बड़े एक्यूप्रेशरिस्ट ने वो किताब लिखी थी, वो खुद भी डॉक्टर थे। मैंने किताब पढ़ी, किताब की प्रीफेस पढ़ी। प्रीफेस में जो लिखा था, जिसको प्रस्तावना कहते हैं, डॉक्टर साहब जब चर्चा के लिए आए तब मैंने कहा, डॉक्टर साहब आपने ये किताब पूरी पढ़ी? बोले हाँ, मैं तो प्रैक्टिस ही कर रहा हूँ ना, और ये किताब बहुत ही महत्व की है। मैंने बोला आपने प्रीफेस पढ़ी? इस किताब में कई जगह ऐसे दावे किए गए हैं कि जो जिसमें कहा गया है कि जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट के द्वारा मिलना कठिन है या असंभव है।
लेकिन प्रीफेस में लिखा है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने केवल इस मर्यादा में मान्यता दी है एक्यूप्रेशर को। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को समझ में नहीं आता कि इस क्षेत्र में भी इसके उपयोग हो सकते हैं, ऐसे खुद लेखक लिखता है जो इतने सालों तक प्रैक्टिस करते आया है, जिसने एक्यूप्रेशर को इतना महत्व दिया है, एक्यूप्रेशर को प्रोपोगेट किया है दुनिया में, जिसकी किताब आप जैसे एमडी डॉक्टर भी बहुत प्रमाण कर कर मानकर अमल में लाते हो, उसी के प्रीफेस में लिखा है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इस मर्यादा में इस सब्जेक्ट को मान्यता दी, बाकी को एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इसको एक थेरेपी मेथड कर कर एक्सेप्ट करने के लिए तैयार है, वो इस मर्यादा में क्यों तैयार है, इसके बाहर क्यों तैयार नहीं है? इसके बारे में आपने सोचा? अगर आपको इसके बाहर इसको प्रूव करना पड़ेगा तो आप ये मान्यता प्राप्त कर सकते हो, लेकिन इन्होंने इतने साल पूर्व लिखा है, उतने इतने साल गुजर गए, आप जैसे कई हजारों डॉक्टर्स दुनिया में काम करते हैं, लेकिन ये जो मान्यता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की, आप बदला नहीं पाए हो, बदलने के लिए उनको मजबूर नहीं कर पाए हो, क्योंकि वैसे प्रमाण आप दे नहीं पाए हो। तो मुझे ऐसी रिक्वेस्ट है कि हमारी जो चर्चा हुई है, मैं बहुत साइंटिफिक होता हूँ, बहुत एक्यूरेट होता हूँ मेरे बात रखने के सभी इसमें, मैं कभी भी प्रेजुडिस नहीं होता हूँ कि ये बुरी चीज़ है, ये अच्छी चीज़ है, इसलिए इसको अच्छा कहो, ये बुरी है, पहले ही मैंने मान लिया इसलिए उसको बुरी कहो। इसी मर्यादा में आपको रिजल्ट्स मिलेंगे, इस मर्यादा के बाहर आपको रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। आप डाटा रखने की कोशिश कीजिए और शायद आपको ध्यान में आएगा कि मैं जो कह रहा हूँ वो बात सच है। तो मित्रों, मेरा उनके साथ में काफ़ी सालों तक चर्चा चलते रही, धीरे धीरे वो कहते रहे कि मैं अलग प्रूफ आपको दूंगा, लेकिन आज तक वो अलग प्रूफ नहीं दे पाए हैं। यानी सभी बीमारियों के बारे में सही मायने में जैसे मेडिसिन से या बाकी सर्जरी से रिजल्ट्स मिलते हैं वैसे रिजल्ट्स दे पाए, ऐसा पॉसिबल नहीं हुआ है। तो एक साइकोलॉजिकल अच्छी ट्रीटमेंट है। इसकी जो थियरी है वो थियरी अनसाइंटिफिक है। थियरी में काफ़ी आपको जो शरीर में है ही नहीं ऐसी चीज़ों के बारे में दावा किया दिखेगा, लेकिन इस प्रोसेस के जरिए लोगों को जो फ़ायदे मिलते हैं वो फ़ायदे मिलते हैं। साइकोलॉजिकल बीमारियों के बारे में मिल सकते हैं, साइकोसोमैटिक बीमारियों के बारे में मिल सकते हैं, पेन के क्षेत्र में सजेशन के परिणाम होते हैं उस क्षेत्र में आपको फ़ायदे मिल सकते हैं, लेकिन सभी बीमारियों के बारे में मिल नहीं सकते हैं। कैंसर के क्षेत्र में साइकोलॉजी का उपयोग होता है, उस मर्यादा में भी उपयोग हो सकता है। ये मर्यादा हमने समझ लेनी चाहिए। यही बात मैंने रामदेव बाबा के आसन के बारे में, योगा के बारे में कही थी। जो रामदेव बाबा के योगा को मर्यादा है, वही मर्यादा एक्यूप्रेशर को है, वही मर्यादा हिप्नोथेरेपी को है, वही मर्यादा कोई भी साइकोलॉजिकल मेथड को है।
व्यायाम से जो फायदे मिल सकते हैं वो फायदे हैं ही, साइकोलॉजिकल जो फायदे मिल सकते हैं वो इसी दायरे में मिल सकते हैं, और ये मर्यादा एक्यूप्रेशर को भी लागू होती है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।